हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से नए वीडियो में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे कि प्लेटलेट्स क्या होती है। दोस्तों आप हर तीसरे या चौथे दिन कहीं ना कहीं सुनते हैं कि किसी ना किसी की कि प्लेटलेट्स डाउन हो गई हैं, वीकनेस आ गई है, डेंगू होने की वजह से प्लेटलेट्स डाउन हो गई है। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में समझेंगे कि आखिरकार जो प्लेटलेट्स हैं उनका काम क्या है, प्लेटलेट्स बॉडी में कैसे बनती हैं और कैसे प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं, और अगर कम हो जाती हैं तो व्यक्ति को क्या-क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ता है कि प्लेटलेट्स कम होने की वजह से व्यक्ति आईसीयू में भी चला जाता है, इतना कंडीशन ख़राब हो जाता है कि व्यक्ति जो है आईसीयू में एडमिट करना पड़ता है, इतनी हालत ख़राब हो जाती है प्लेटलेट्स कम होने की। तो दोस्तों पिछले वीडियो में हमने कम, कंपोजिशन ऑफ ब्लड यानी ब्लड के प्रकार पढ़े थे और उस ब्लड के बारे में जाना था कि ब्लड क्या है। उसमें हमने आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स को कवर किया था। इस वीडियो में हम स्पेशली पढ़ेंगे प्लेटलेट्स के फंक्शंस को और कितने प्रकार के जो प्लेटलेट्स हैं वो होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। सबसे पहले प्लेटलेट्स आखिरकार जानते हैं कि प्लेटलेट्स होती क्या है। तो दोस्तों प्लेटलेट्स को नॉर्मली थ्रोम्बोसाइट्स कहा जाता है, जो दूसरा नाम है प्लेटलेट्स का वो थ्रोम्बोसाइट्स कहा जाता है। जैसे आरबीसी को इरेथ्रोसाइट्स और डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट्स कहा जाता है, ऐसे ही जो प्लेटलेट्स हैं उनको थ्रोम्बोसाइट्स कहा जाता है। दोस्तों जो प्लेटलेट्स है वो भी एक ब्लड का कंपोजिशन है, वो भी एक ब्लड का प्रकार है। आखिरकार प्लेटलेट्स होते क्या दोस्तों? ये होती है दोस्तों are tiny cell fragment in your blood that helps with clotting. ये टाइनी फ्रेगमेंट्स होते हैं दोस्तों। प्लेटलेट्स को आप एक कंप्लीट ब्लड नहीं कह सकते, एक सेल के फ्रेगमेंट कह सकते हैं। एक सेल के फ्रेगमेंट्स होते हैं छोटे-छोटे, जो कि किस में हेल्प करते हैं आपके क्लोटिंग में, यानी थक्का बनाने में, ब्लड को रोकने में हेल्प करती हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, platelets are your body's natural bandage to stop bleeding if you are injured. दोस्तों बैंडेज हम सब जानते हैं, जहाँ पे चोट लगती है व्यक्ति को वहाँ पे बैंडेज लगाया जाता है ब्लड को रोकने के लिए। तो जो प्लेटलेट्स हैं वो आपके नेचुरली, भगवान ने नेचुरली वो आपके बॉडी में इनबिल्ट किया है ताकि कहीं पर भी आपको कभी भी चोट लग जाए तो वहाँ से अगर खून निकल रहा हो तो उस जगह पे आके उस खून को बंद करने का जो काम है दोस्तों वो होता है दोस्तों प्लेटलेट्स का काम होता है। वो किसका काम होता है दोस्तों? प्लेटलेट्स का। तो अगर कहीं पर भी किसी भी व्यक्ति को अगर चोट लग जाती है, अगर वहाँ से ब्लीडिंग हो रही है, तो उस चीज़ को रोकने का जो हमारे बॉडी के पास जो एक नेचुरल सोर्स है वो क्या है दोस्तों? प्लेटलेट्स है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि आपके जो ब्लड का जो एक सिंगल ड्रॉप होता है ना दोस्तों, उसमें थाउजेंड्स ऑफ प्लेटलेट्स मिलती हैं। आपके एक ड्रॉप में, यानी एक ड्रॉप अगर आप ब्लड का निकलता है तो उसमें थाउजेंड्स ऑफ प्लेटलेट्स होती हैं। ठीक है दोस्तों, जो कि बहुत ज़्यादा होती हैं, ठीक है। और दोस्तों हमारे शरीर में है ना प्लेटलेट्स का नॉर्मल रेंज में होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर प्लेटलेट्स कम होंगी तो भी नुकसान है हमें, और अगर प्लेटलेट्स ज़्यादा होंगी तो भी दोस्तों हमारी बॉडी में इसका नुकसान है। तो the right number of platelets can prevent blood loss during injury without putting you at risk of harmful clots that can restrict blood flow. तो आपके राइट नंबर आपके ब्लड लॉस को रोकने के लिए ना आपकी बॉडी में राइट नंबर में यानी सही मात्रा में प्लेटलेट्स का होना बहुत ज़रूरी है। अगर प्लेटलेट्स आपकी बॉडी में कम होंगे ना दोस्तों, तो अगर आपको कहीं चोट लग गई, कहीं इंजरी होगी, तो आपको ब्लड रोकना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हम बाहर से कितना ही बैंडेज वगैरह कुछ भी कर दे, जब तक नेचुरल सोर्स बॉडी का उसको रोकने में हेल्प नहीं करेगा तब तक वो जो ब्लड का जो लॉस हो रहा है हमारी बॉडी से वो नहीं रुक पाएगा, ठीक है दोस्तों। तो क्या काम करता है, क्लॉट बनाने में काम करता है, ब्लड को थक्का, ब्लड का थक्का बनाने का काम जो है वो प्लेटलेट्स का होता है। दोस्तों पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था कि आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का क्या फंक्शन है। अगर आरबीसी कम हो जाते हैं या फिर डब्ल्यूबीसी बढ़ जाते हैं, डब्ल्यूबीसी कम हो जाते हैं तो उसके क्या साइड इफेक्ट होते हैं, व्यक्ति को किस किस चीज़ का नुकसान झेलना पड़ सकता है, तो वो हमने पिछले वीडियो में आ, सारा कवर किया है। हम आपको वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो वो वीडियो आप ज़रूर देखें, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं, देखते हैं कि प्लेटलेट्स का फंक्शन क्या है। जैसा कि हमने बताया कि प्लेटलेट्स का फंक्शन ही है कि अगर आपको कहीं भी इंजरी होने के बाद अगर कहीं से खून निकल रहा है आपकी बॉडी से, तो उसको स्टॉप करने का जो काम है वो प्लेटलेट्स का है दोस्तों। प्लेटलेट्स कैसे रोकता है खून को? Platelets help stop bleeding by clumping together to form a clot that seal damaged blood vessels. जो ब्लड वेसल्स डैमेज हो जाती हैं, जहाँ से ब्लड वेसल्स यानी जो आर्टरीज जिसमें खून होता है ना दोस्तों, आर्टरीज और जो वेन होती हैं, अगर कहीं चोट लग जाती है तो वो क्या हो जाती है, डैमेज रैप्चर हो जाती है, यानी टूट जाती हैं जहाँ से ब्लड निकलता है, ठीक है दोस्तों। तो प्लेटलेट्स क्या करता है, वहाँ पे जाके एक गुच्छा बना लेता है, जहाँ से लीकेज हो रहा है ना आर्टरी में, जहाँ से ब्लड लीक हो रहा है, वहाँ पे जाके अपने आप को एक दूसरे से जोड़ के वहाँ पे एक गुच्छा बना लेता है और गुच्छा बना के उस जगह पे अपने आप को लगा देता है ताकि जहाँ से ब्लड निकल रहा है वो ब्लड वहाँ से निकल ना पाए। दोस्तों इसी प्रोसेस को कहा जाता है हीमोस्टेसिस। जो प्लेटलेट्स का जो काम है कि मतलब ब्लड में आके एक गुच्छा बना लेना और गुच्छा वहाँ पे लग जाना जहाँ से ब्लड लीक हो रहा है, उस प्रोसेस को कहा जाता है दोस्तों हीमोस्टेसिस। दोस्तों ये नॉर्मल सी चीज़ें हैं जो कि आम व्यक्ति को पता होनी चाहिए, मतलब प्लेटलेट्स क्या हैं, प्लेटलेट्स किस लिए, क्या फंक्शन है प्लेटलेट्स का और प्लेटलेट्स हमारी बॉडी में क्यों ज़रूरी है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट अगर हम देखें तो जो प्लेटलेट्स का एक प्रकार है वो थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, यानी अगर हमारी बॉडी से प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं, अगर हमारी बॉडी से प्लेटलेट काउंट कम हो जाता है दोस्तों, तो ये भी एक बहुत ही ख़तरनाक कंडीशन है। इस कंडीशन में क्या होता है, अगर हम देखें तो low platelet count condition that prevent your body from making platelets और that destroy them prematurely can cause low platelets. Low platelets increase your bleeding risk. अगर दोस्तों हमारी बॉडी में कोई इन्फेक्शन हो गया है जो कि प्लेटलेट बनने से पहले ही प्लेटलेट्स को डिस्ट्रॉय कर रहा है, तो दोस्तों वो हमारे लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है हमारी बॉडी के लिए और हमें लो प्लेटलेट के रिस्क पे ले जा सकता है। हमारी प्लेटलेट कम हो सकती हैं जिसकी वजह से हमारे शरीर में ब्लीडिंग होना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब कि हमारे शरीर के अंदर खून का बहाव जो आर्टरीज हैं वो रैप्चर होना स्टार्ट हो जाएंगी। अगर हमारी बॉडी में अगर प्लेटलेट्स कम हो गई हैं तो उस कंडीशन को कहा जाता है दोस्तों थ्रोम्बोसाइटोपिनिया। अगर हमारी बॉडी में प्लेटलेट्स कम है उस कंडीशन को बोला जाएगा थ्रोम्बोसाइटोपिनिया। अगर प्लेटलेट कम है तो प्लेटलेट क्या होता है कि कभी-कभी जब इन्फेक्शन हो जाता है या फिर डेंगू हो जाता है दोस्तों, उस कंडीशन में क्या होता है कि जो आपकी प्लेटलेट्स होती हैं वो बनने से पहले ही दोस्तों प्रीमेच्योरली ही वो डिस्ट्रॉय होना स्टार्ट हो जाती है, जिसकी वजह से प्लेटलेट काउंट बढ़ नहीं पाता व्यक्ति का। तो इसलिए दोस्तों प्लेटलेट कम हो जाती हैं। तो प्लेटलेट अगर कम होगी तो हमारी बॉडी में क्या होगा, ब्लीडिंग होना स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट जो है दोस्तों वो है दोस्तों थ्रोम्बोसाइटोसिस। थ्रोम्बोसाइटोसिस मतलब आपकी जो प्लेटलेट्स हैं बॉडी में वो दोस्तों ज़्यादा हो गई हैं। अब अगर आपकी बॉडी में प्लेटलेट्स ज़्यादा होगी तो उसके भी नुकसान है दोस्तों। उसके नुकसान क्या है दोस्तों, हम सब जानते हैं कि जो प्लेटलेट्स हैं वो क्लैंपिंग होके क्या करते हैं, ब्लड को रोकने का काम करती हैं। अगर प्लेटलेट्स इतनी ज़्यादा हो जाएंगी कि वो क्या करेंगी कि जो हमारा ब्लड है नॉर्मल ब्लड उसको भी चिपकाना शुरू कर देंगी और जो खून के थक्के हैं दोस्तों वो भी हमारी आर्टरी में बनना स्टार्ट हो जाएंगे, जिससे क्या होगा कि आर्टरी ब्लॉक हो सकती है दोस्तों। तो ये नुकसान है दोस्तों हाई प्लेटलेट्स का, जिस कंडीशन को बोला जाता है थ्रोम्बोसाइटोसिस दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों हम अगर इसमें देखें तो वो है दोस्तों टेस्ट कि प्लेटलेट्स हमें किन किन टेस्ट से पता चल सकता है। तो पहला टेस्ट है दोस्तों कंप्लीट ब्लड काउंट, दूसरा है दोस्तों पेरिफेरल ब्लड स्मीयर, और तीसरा जो है दोस्तों वो है ब्लड क्लॉटिंग टेस्ट, और चौथा जिससे हम ब्लड प्लेटलेट्स का पता कर सकते हैं वो है बोन मैरो बायोप्सी, और जो पांचवा है दोस्तों वो है जेनेटिक टेस्ट। ये कुछ टेस्ट थे दोस्तों जिसके थ्रू आप प्लेटलेट्स का पता कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे कुछ प्लेटलेट्स के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। ऐसी और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.